पे। तो मैंने आप लोगों के लिए इतने टाइम वेस्ट, इतना टाइम क्यों लिया? देखिए आप लोगों के लिए मैंने क्या बनाया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, मुझे जहां तक लगता है हेल्प होगा। क्या शीट है सर? देखिए सबसे पहले कॉस्ट शीट। कॉस्ट शीट के अंदर कितनी क्लासेस है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। और ये फोल्डर है एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के, जिसे करने हैं तो करिए, ना करने हैं तो मत करिए। क्वेश्चन के अंदर स्टार लगा दिए, ये क्वेश्चन करने के बाद आपके कॉन्सेप्ट, आपका कॉस्ट का एग्जाम है और आपके पास समय कितने बचे हैं बताइए, कितने? पंद्रह दिन मोटा मोटी मान लेते हैं। और हमारे पास चैप्टर की बात करें तो कमी नहीं है। और मैं कॉस्टिंग की बात करूं ना तो सर अब चैप्टर की हम बात करते हैं। चैप्टर में जैसे पहला हो गया थ्योरी और plus cost sheet, theory plus cost sheet, मैं बड़े बड़े चैप्टर ले लेता हूं सीधा। उसके बाद क्या हो गया सर? मटेरियल। फिर क्या हो गया सर? कॉन्ट्रैक्ट। मटेरियल के बाद लेबर, मैं यूनिट वाइज नहीं चल रहा, लेबर। फिर क्या हो गया? कॉन्ट्रैक्ट। फिर क्या हो गया? प्रोसेस। उसके बाद हमने किया मशीन आवर रेट, और फिर चल रहा है हमारा सर्विस। कौन सा रह गया? सीआरएस लास्ट में ले लेंगे, इसी के साथ ले लेते हैं, इसी के साथ बढ़िया रहेगा ना। CRS cost reconciliation statement, cost reconciliation statement ये है, हमने लिखा है मशीन आवर रेट, ये है प्रोसेस अकाउंट, थोड़ा शॉर्ट लिख रहा हूं, ये है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। ये चैप्टर के अंदर चैप्टर मिलेंगे, ऐसा कहीं नहीं मिलेगा। टेन ईयर के अंदर बड़े बच्चे परेशान होते हैं, सर ये चैप्टर तो है ही नहीं, आपने पढ़ा दिया। भाई वो ना आप ढूंढोगे अंदर कंटेंट में मिल जाएगा। मैं एक बार चैप्टर टेन ईयर में से भी बता दूंगा कहाँ है। सर्विस कॉस्ट, बहुत परेशान होते हैं, मैंने भी ढूंढा एक बार तो दिक्कत हो गई, क्योंकि मैंने कॉस्ट के टेन ईयर पे काम नहीं किया मैंने बिल्कुल भी, बाकी कॉर्पोरेट के टेन ईयर पे किया था इस बार काम मैंने। इसके बाद अब बात करें ना मशीन आवर रेट के बाद ना कुछ रह जाता है हमारा एक्स्ट्रा पार्ट ओवरहेड का। ऐसा नहीं कि ओवरहेड हुआ नहीं, ओवरहेड ये भी है, एक कुछ एक्स्ट्रा पार्ट ओवरहेड के रह गए। ये चैप्टर आपके मोटे मोटे चैप्टर हैं और कुछ चैप्टर आपके बेफजूल के चैप्टर जिसे बोलते हैं बैच कॉस्ट, जिसको बोलते हैं हम जॉइंट प्रोडक्ट बाय प्रोडक्ट करेंगे। ये भी बेफजूल का मतलब ऐसा नहीं कि छोड़ देंगे, करना है। इसके बाद आपका क्या है हमारा इंटीग्रेट नॉन इंटीग्रल, और क्या है सर इसके बाद सिंगल यूनिट। सिंगल यूनिट यही है, मैं बता दूंगा वो, ठीक है। ये चैप्टर है सर, आप चैप्टर को देखें ना, कॉस्ट अकाउंट में बहुत कम सिलेबस है, और बहुत कम सिलेबस उसके लिए जिसको आता है, जिसको नहीं आता ना उसके लिए बहुत बड़ा सिलेबस है। अब बच्चों का अभी क्या क्वेरी आ रहा है मेरे पास, सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा क्वेरी आ रहा है कि सर कुछ ऐसा बता दो जिससे हम पास हो जाएं। पहले हमने स्टार्टिंग में ही कोर्स ले लिया था, दिसंबर में ही कोर्स ले लिया था हमने, दिसंबर ही होगा ना, हाँ दिसंबर, स्टार्टिंग जैन में कुछ बच्चों ने फोर्थ सेमेस्टर का पेपर देते ही ले लिया, थर्ड सेमेस्टर का पेपर देते ही ले लिया था, लेकिन बीच में हम पढ़ नहीं पाए क्योंकि वीडियो का तो सबसे बड़ी, सबसे ड्रॉबैक जो है ना लाइव क्लास का सबसे बड़ा ड्रॉबैक है, एक ही ड्रॉबैक है सर, और वो ड्रॉबैक है कि हम लाइव, हम जब क्लास को परचेज करते हैं तो उस टाइम मेरे मन के अंदर भाव कुछ और होते हैं और खरीदने के पाँच दिन के बाद वो भाव कुछ और होते हैं हमारे, तो इस वजह से सबसे बड़ी दिक्कत आती है। तो कुछ बच्चों ने लिया, अब बोल रहे हैं कि सर पंद्रह दिन बीस दिन बचे हैं, अब बता दो आप, हम पास हो जाए किसी तरीके से। तो उसके लिए क्या तैयारी करना है, कैसे निपटा जाए, तो उसके लिए बहुत सिंपल सा हमने एक तरीका निकाला। हमने सोचा यार कुछ तो कुछ ना किया जाए बच्चों के लिए। अब इस चैप्टर के अंदर बच्चों को बोला जाता था कि भैया ये चैप्टर आपके एक दिन में हो जाएंगे, ये चैप्टर आपके एक दिन में हो जाएंगे अगर मैं बोलूं तो, ये चैप्टर आपके दो दिन में हो जाएंगे, ये चैप्टर आपके वन डे में हो जाएंगे, ये चैप्टर आपके दो दिन में हो जाएंगे, ये चैप्टर दो दिन में हो जाएंगे, ये चैप्टर आपका एक दिन में हो सकता है करो तो, और ये चैप्टर तो चल रहा है, मैं क्या बताऊं, पुराने वैसे डले हुए हैं वीडियो, ये एक दिन में भी हो सकता है, दो दिन मान लेते हैं, चलो मशीन आवर ओवरहेड को मान लेते हैं तीन दिन, तो ऐसे देखा जाए तो कितने दिन हो गए, एक दिन, दो दिन, चार, पांच, दो, सात, दो, नौ, एक, दस, दो, बारह और दो, बारह और तीन पंद्रह। ओ भाई साहब एकदम पंद्रह दिन बन गए <laughs> यानी सीधा एग्जाम देना है। लेकिन फिर बच्चे कहते हैं कि सर अब और बता दो कुछ डिटेल में शॉर्टकट, ऐसे तो हमारा पेपर हो ही नहीं पाएगा। तो पहले मैं बता दूं, पेपर में चॉइस वगैरह का आपके एग्जाम में तीस नंबर की थ्योरी आएगी, बिल्कुल सेवेंटी फाइव, तीस नंबर की थ्योरी रहेगी आपके पेपर में, और वो थ्योरी रहेगा बेसिस ऑन द प्रैक्टिकल, और उसके ऑप्शन में प्रैक्टिकल भी देखने को मिलेगा आपको, ऐसा नहीं कि थ्योरी। तो मैं बता दूं तीस का थ्योरी रहेगा। तो पासिंग क्राइटेरिया में थ्योरी वाला पोर्शन जो मैं बहुत जल्दी ये खत्म हो जाए रिकॉर्डिंग कर दूंगा। प्रैक्टिकल में क्या क्या करके चले जाएं, जितने भी चैप्टर लिखे हैं ना, यहां से लेके यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। ये चैप्टर एकदम फटाफट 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 निपट जाएंगे। और आप बोलोगे अब वीडियो भी नहीं देखें और पास हो जाएं तो कैसे होगा, या फिर मेरे बदले कोई और पेपर दे दे, ऐसा हो जाए तो बढ़िया हो जाए, तो वो सब नहीं चल पाएगा। बहुत बच्चों की मंशा होती है ऐसी कि सर कुछ ऐसा बताओ कि मेरे बदले कोई पेपर दे दे, हमारे अच्छे नंबर आ जाए, तो उसका क्या फायदा उस नंबर के, उस नंबर का कोई बेनिफिट ही नहीं है सर, आपकी नौकरी नहीं लगेगी उस नंबर के बेसिस पे। तो मैंने आप लोगों के लिए इतने टाइम वेस्ट, इतना टाइम क्यों लिया? देखिए आप लोगों के लिए मैंने क्या बनाया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, मुझे जहां तक लगता है हेल्प होगा। क्या शीट है सर? देखिए सबसे पहले कॉस्ट शीट, कॉस्ट शीट के अंदर कितनी क्लासेस है, एक दो तीन चार पाँच छः, और ये फोल्डर है एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के, जिसे करने हैं तो करिए, ना करने हैं तो मत करिए। क्वेश्चन के अंदर स्टार लगा दिए, ये क्वेश्चन करने के बाद आपके कॉन्सेप्ट डन। आप पूरी क्लासेस भी कर लेंगे ना तो पांच घंटे 5.8 आवर में खत्म हो जाएंगे। मतलब मैंने हर क्वेश्चंस के पहली क्लास तिरासी मिनट की है, हर क्लास का मैंने मिनट्स भी लिख दिया है कि इतने घंटे का होगा, इतने मिनट का होगा। इससे फायदा क्या मिलेगा, कुछ बच्चे टेन ईयर से क्वेश्चन करने बैठे, टॉपिक्स भी लिख दिए भाई कि कॉन्सेप्ट होगा, इसमें करेक्शन हो गया है, बच्चे को परेशानी ना हो, सिंपल क्वेश्चंस कराया जाएगा। आपके बुक का क्वेश्चन नंबर ये है और मैंने क्वेश्चन नंबर टू कराया है, ये ऑनर्स की किताब के क्वेश्चन लिया गया, सब कुछ मैंने डाल दिया कि बच्चा परेशानी ना हो। और वैसे आपको ऑनर्स का प्रोग्राम का इससे तो मतलब नहीं है। पहली बात, मैंने ये जो स्टार लगाया है ना, तो इसका मतलब क्या है कि आपको वही क्लासेस करनी चाहिए अभी इमरजेंसी बेसिस पे। और वैसे मैं कहूँ ना, मैंने एक दिन बोला देखो पांच घंटे में पूरा खत्म हो सकता है, और आप, मैं वो आवर भी बता दूंगा स्टार वाले, तो बच्चा डेडिकेटली अगर बोलूँ ना, दो घंटे की, दो से तीन घंटे की क्लास ले और चार घंटे की प्रैक्टिस कर ले, कॉस्ट शीट खत्म। चार घंटे की प्रैक्टिस का मतलब तीन चार सवाल खुद भी करना है, वीडियो देखने से आप पेपर नहीं दे सकते हो। वो तो मैंने किए सवाल, और जब आप वीडियो देखोगे तो समझ में आता रहेगा, आता रहेगा, जब तक आप पेन से नहीं करोगे तो नहीं होगा आपका। ऐसे ही देखिए आप, मैंने एक चैप्टर का नहीं, इवन मैंने सभी चैप्टर का कोशिश किया है कि आपका हो जाए। भैया ऊपर चले जाओ, ये इसके पहले कौन सा चैप्टर था, ये contract account, same contract account का भी कर दिया, क्लास वन ऊपर चले गया, टू थ्री फोर, इसके साइड में पॉइंट भी लिख दिए और स्टार का मतलब सारे इंपॉर्टेंट भी लगा दिए कि भैया ये कर लो, और हर एक किसी का आवर भी लिख दिया है। और इसको मैं आपके फोल्डर में, हर एक फोल्डर में डालने वाला हूं मैं आपके चैप्टर में, और एक पूरा पीडीएफ भी मैं देने वाला हूं, जिससे होगा क्या, आप पहला चैप्टर करने से पहले एटलीस्ट इसको आप लिख लें कि भाई इस चैप्टर में ये टॉपिक करने वाला, और खत्म हो जाएगा हमारा। और जब रिवीजन करने बैठेंगे ना तो रिवीजन स्टार वाली वीडियो को कर लें, टॉपिक खत्म। और जिन बच्चों ने शुरू से पढ़ रखा है, नो नीड टू रिवीजन, सिर्फ प्रैक्टिस करें क्वेश्चंस को।
सेम ऐसे रिकंसिलेशन के अंदर कितनी क्लासेस है, एक दो तीन चार, क्या क्या टॉपिक्स हैं देखिए। पहले में मैंने ईओक्यू मटेरियल में ईओक्यू कराया, फिर ईओक्यू के क्वेश्चन कराए, फिर कैलकुलेट करवाया मैंने क्या ऑर्डर, नंबर ऑफ ऑर्डर कैसे निकाला जाता है, फिर नंबर ऑफ ऑर्डर के बीच में इंटरवल क्या होता है इस क्वेश्चन में। यानी क्वेश्चंस के अंदर हर क्वेश्चन कराने के पीछे मेरा कोई ना कोई वजह रहता है कि ये क्वेश्चन इसलिए करा रहा हूं, तो वो क्वेश्चंस के सारे ट्रिक्स भी मैंने यहां पे लिख दिए हैं कि आपको ये करने हैं। तो हर एक चैप्टर के फोल्डर के अंदर बाकी जितने भी चैप्टर है, आप कॉस्ट शीट जो बच्चे लाइव देख रहे हैं सब में स्टार लग चुका है, स्टार लग चुका है। बस एक दिन का और काम बाकी है कि मुझे कुछ चैप्टर और अरेंज करने हैं। सेम ऐसे कॉर्पोरेट में भी हो गया। तो इस तरीके से ये सारा का सारा देखो प्रोसेस अकाउंट का भी मैंने करा। तो ये आप देखोगे तो ये छोटी चीज नहीं है। अगर आप प्लानिंग की बात करते हैं तो प्लानिंग, अब मैं बहुत जल्दी इसमें यह भी कर दूंगा कि पास्ट ईयर में एक मैं चार्ट बनाने जा रहा हूं आपके लिए एनालिसिस करके कि पिछले पांच से सात सालों में से हर चैप्टर में से कितने कितने नंबर के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जो कि आपको बेनिफिशियल मिल जाएगा कि लगातार पांच सालों में कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट हमारा पंद्रह पंद्रह का आया है, तो इस बार प्रोबेबिलिटी कितनी बनती है, तो वो भी मैं डाल दूंगा आपके कंटेंट के अंदर। तो मैंने सिंपल सी बात बोली आपको कि ये सारी चीजें आपकी चल रही है, ऑनगोइंग है, और ये शीट आप सभी को कल अपडेट हो जाएगा, आपको सारा डिटेल इस वाले पीडीएफ के अंदर मिल जाएगा। अब बात रही सर यूट्यूब वाले बच्चों के लिए, स्पेशली जो लाइव वाले बच्चों को तो ये सारा मिल रहा है, अब यूट्यूब वाले बच्चों बहुत ज़्यादा टेंशन में है कि सर जल्दी जल्दी क्लासेस रिकॉर्ड करो। तो मैं आप सभी बच्चों को कहना चाहूँगा कि क्लासेस जो है आप सभी का रिकॉर्ड होना, मतलब कि अब रेगुलर बेसिस पे मैं डालना चालू करूँगा। हो सकता है दिन में दो वीडियो डालूँ, मेहनत आपको करनी पड़ेगी। बस जो स्टार वाला फीचर्स है या नंबर आवर वगैरह है, ये थोड़ा यूट्यूब पे और एप्लीकेशन पे अलग होता है, तो वो चीज़ें थोड़ा सा आपको रहेगा कि सारी वीडियो देखनी पड़ेगी, ज़्यादा पार्ट्स हो सकते हैं। तो इसलिए मैंने सिर्फ आपको बताया कि पंद्रह दिन में आप इस तरीके से ख़त्म कर सकते हैं सारे का सारा सिलेबस, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी मैं इतना बोलता हूँ कि यूट्यूब पे आपका पूरा सिलेबस होगा तो मतलब होगा, मैं करवाऊंगा तो करवाऊंगा, और जल्दी जल्दी मैं वीडियो डालने की कोशिश करूंगा। वो बच्चे जो कि लेट आए हैं, लेट आने वाले बच्चों को मैं ये कहना चाहूँगा कि भैया आप यूट्यूब पे ज़्यादा नंबर ऑफ वीडियो, अगर आपको लगता है आपके पास डेडिकेशन है तो डेफिनेटली आप यूट्यूब से कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप यहाँ से कर सकते हो तो आपका फास्ट ट्रैक बैच मैंने जैसे कि लॉन्च किया हुआ है फोर फोर नाइन का, वो ज्वाइन कर लीजिए। लेकिन एग्जाम के बहुत कम बचने से थ्री फोर नाइन का ये बैच और हंड्रेड का मैं एक्स्ट्रा डिस्काउंट करवा दूंगा जो बच्चे यूट्यूब वाले हैं स्पेशली, तो और हंड्रेड का डिस्काउंट करके मात्र तीन सौ उनचास रुपये में।
में दे के आप उसको जो पीडीएफ है उसके अकॉर्डिंग सीक्वेंस से कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप कोर्स लेके करिए, जो बच्चे यूट्यूब पे कर सकते हैं वो यूट्यूब पे करें। तो मुझे आपको यही जानकारी देने थे। एग्जाम के बहुत कम समय बचे हैं, डोंट वेस्ट योर टाइम, लग जाइए, चार से पाँच घंटे लगाने पड़ेंगे। और चौथे सेमेस्टर के अंदर अगर आपका नुकसान होता है, यानी ई आर वगैरह कुछ पेपर में रहता है, तो बहुत मुश्किल भारी पड़ने वाला है, क्योंकि वो छठे सेमेस्टर में दोगे और छठे सेमेस्टर में एक भी पेपर रहने का मतलब होता है कि बच्चों का पास आउट नहीं होते, एक साल पूरा खराब हो जाता है। तो आपके बहुत सारे सपने होंगे, बहुत सारे ड्रीम होंगे, आईएएस का होगा, एमबीए का होगा, टीचिंग का होगा, जेबीटी का होगा, जेबीटी कह रहा हूँ, बीएड का होगा, मतलब ग्रेजुएशन के बाद आपने सोच रखे होंगे। लेकिन बहुत सारे बच्चों ने बोल सोच रखा होगा ग्रेजुएशन ऐसे ही हो जाएगा, ऐसे ही हो जाएगा, चलो मान लिया आपकी बात ऐसे ही हो जाएगा, लेकिन कम से कम पंद्रह दिन तो पढ़िए, उसके हिसाब से पढ़ सकते हैं। मैंने कोर्स का प्राइस भी बता दिया, जिसको लगता है सूटेबल कोर्स कोर्स लेना है, मैं नंबर, कोर्स का डिस्क्रिप्शन, सारी चीज़ें मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में सभी का लिंक, और आप कर सकते हैं। और यूट्यूब पे अब मैं सारी वीडियो बहुत एक्टिवली डालूंगा, और इसी तरीके से मैं कॉर्पोरेट का भी कुछ लेके आने वाला हूँ बहुत जल्दी। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।